दुनिया में वो एक ही छोना, थॉर। किरकिरी जल्दी।
हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल फिल्मी लड़की में। गाइस आज हम बात कर रहे हैं Thor Love And Thunder movie के Box office collection की और आज है इंडिया में इस मूवी का फोर्थ डे। तो गाइज आज मैं आपको बताऊंगी कि इस मूवी ने इंडिया में कितने करोड़ की कमाई की, तो साथ ही में वर्ल्ड वाइड कितने करोड़ की कमाई कर ली है। तो गाइज अगर बात करें इस मूवी की तो गाइज इस मूवी में क्रिस हेम्सवर्थ नजर आए हैं और गाइज ये मूवी इंडिया में लोगों को काफी ज्यादा पसंद आ रही है। वैसे तो उम्मीद थी कि ये मूवी अपने पहले दिन इंडिया में कम से कम 25 करोड़ रुपए की कमाई कर लेगी, बट ऐसा नहीं हुआ। बट फिर भी इस मूवी ने अपने पहले दिन ठीक ठाक कमाई की है और ये मूवी अपने पहले वीकेंड में काफी बढ़िया कमाई कर रही है और साथ ही में ये मूवी Box office पर इंडिया में हिट भी हो रही है। तो गाइज अगर बात कर लें इस मूवी के डे वाइज कलेक्शन की तो गाइज मैं आपको बता दूं इस मूवी ने इंडिया में अपने पहले दिन इंडियन नेट कलेक्शन किया है 18 करोड़ साठ लाख रुपए का, तो वहीं अपने दूसरे दिन कमाए हैं 11 करोड़ 55 लाख रुपए। और तीसरे दिन इस मूवी ने Box office पर एक वापस से जंप लिया और इस मूवी ने तीसरे दिन कमाए 17 करोड़ 10 लाख रुपए और वहीं अपने तीन दिनों में इंडियन नेट कलेक्शन किया है सैतालीस करोड़ 25 लाख रुपए का। और अगर बात करें आज यानी कि चौथे दिन के कलेक्शन की तो गाइज आज है संडे यानी कि हॉलिडे, और हॉलिडे होने की वजह से इस मूवी को काफी बढ़िया फायदा मिल रहा है और इस मूवी कलेक्शन में एक बड़ा जंप देखने को मिला है। तो ये मूवी आज लगभग 19 करोड़ 50 लाख रुपए का इंडियन नेट कलेक्शन कर सकती है। तो गाइज इस मूवी का चार दिन का इंडियन नेट कलेक्शन हो रहा है छाछठ करोड़ पिचहत्तर लाख रुपए, तो वहीं चार दिन का इंडियन ग्रोस कलेक्शन हो रहा है उनासी करोड़ अट्ठाईस लाख रुपए। और वहीं अगर बात कर ले वर्ल्ड वाइड कलेक्शन की तो गाइज इस मूवी ने वर्ल्ड वाइड लगभग एक सौ उनपचास मिलियन डॉलर्स की कमाई कर ली है, यानी कि इंडियन रुपीस में लगभग 1180 करोड़ रुपए इस मूवी ने वर्ल्ड वाइड कमा लिए हैं। यस गाइस 1180 करोड़ रुपए। तो वहीं इंडिया में चार दिनों में इंडियन नेट कलेक्शन हो रहा है छाछठ करोड़ पिचहत्तर लाख रुपए। तो गाइस जिस हिसाब से ये मूवी इंडिया और वर्ल्ड वाइड कमाई कर रही है वो देखकर लग रहा है कि ये मूवी एक बड़ा रिकॉर्ड सेट कर सकती है। तो गाइस अगर आप लोगों ने Thor Love And Thunder movie देख ली है तो आपको ये मूवी कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और गाइस इसी तरह की Box office रिपोर्ट के लिए अपने चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।